परखन की जन्ता ने आपको चल्कुषा परखन की जन्ता को बज़ाई देना चाहते हैं कि आज जो चल्कुषा परखन में जिला परिस्द के उमिद्वार की रूप में हमको यहां के लोग ने जो बोट दिये हैं करके विजय बनाया हैं और जो असिरवात दिये हैं सबसे पहले उन लोग को हम बढ़ाई देते हैं आप इस मुकाम तक आप कैसे पहुचे आज उने सो संतावे इस भी से हम लगातार सीटी आइमेल से महंदर सिंग स्वरिये महंदर सिंग थे उनके भावना से हम जुड़े एक सभा में गये थे वहां देखें उनका जो भावना था उन भावना के साथ उनके साथ हमें हम रहें उसके बाद महीं से मेरा राजनीती कैरियर सुरू हूँआ और हर समय गरीब दलितों जो बहुत सारे लोग थे उनके खिलाप हमने जो संगर्स किये हैं चाहे कोई भी मामला हो, गरीब का मामला हो, बड़े लोगों का मामला हो, जो भी मामला हो, उस सवाल के ले करके हम सबसे पहले आगे रहें, और उस केरियर तक हम जैसे पोँचे, कि जहां इमंदारी की बात हो, चाहे राशन की राशन, जो भी मामला हो, इस मामला को हम लगाता की शदेश बनाया गया राज कमिटी में लिया गया और उस संघर्ष के जरिये आज तक हम यहां तक पहुंचे हैं आज यहां जो मुकाम हासिल किये हैं यहां की जनता जो हमको आशिरवाद दी है उन लोग के साथ में हम मिल जूल करके कंधा से कंधा मिला करके चलें आज वही कि असीरवाद हमारे साथ हैं यहां की जनता के लिए जो बिजली का समस्या है आज पिछले दिन के पहले पंदरा दिन के पहले जो बोर्ड का एक्जाम हो रहा था इंटर का एक्जाम हो रहा था चलकुषा परखंड की जो चातर चात्राय थे यहां चौबे के अस्टेशन मे पढ़ने के लिए मने बाइद हो रहे थे और बिजली नहीं मिल रहे थी और यहां के लगातार है कुछ नहीं है और बिजली का समस्या लगातार है यहां तक हम लोग का मुबाइल भी चार्ज नहीं होता है इतना लोग वल्टेज में रहता है और एक आदमी का बिजली का बी हम यहां से मांग करते हैं जो जिस दिन से रेल्वे के लाइन से इधर विजली आई है उस दिन से अगर विजली बील का जोड़ा जा तो हम मांग करते हैं विजली जियम से की केम्प लगा करके विजली बील हैसो भुखतान किया जा और सबसे पहले विजली को सुधारा जा ता कि जलता मजबूर हो गई है और दूसरे तरफ यहाँ जो देख रहे हैं बहुत ऐसे पहुचा है, वहाँ चालिस हजार बिल तक पहुच गया है, इसको हैसो हम मांग करेंगे, बिली जीयम से की बोल इसको जास करकर के, देखिये वहाँ सही क्या है नहीं है, इस पर हैसो विचार करें, इस पर